नमस्कार दोस्तों, मैं इंद्रजीत आपका प्रतियोगी गुरुकुल में हार्दिक स्वागत करता हूं। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं time and work. Time and work जो RS AGARWAL से पढ़ रहे हैं हम लोग, RS AGARWAL बुक से, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 20 तक कंप्लीट कर चुके हैं। अब क्वेश्चन नंबर 21 से लेकर के 30 तक कंप्लीट करेंगे अभी इस वीडियो में, ठीक है। और आपको क्वेश्चन के साथ मैं सॉल्व करवाऊंगा, उसके बाद कॉन्सेप्ट भी उसी के साथ बताते चलूंगा, ठीक है। और आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होगा। आप अगर केवी की तैयारी कर रहे हो, बैंक एसएससी, ठीक है, एनवीएस की तैयारी कर रहे हो, या आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, बहुत ही फायदे फायदेमंद होगा यह वीडियो आपके लिए, ठीक है। अगर आप इसका कंसेप्ट नहीं देखे हो तो कंसेप्ट वाला वीडियो, ठीक है, इसी प्लेलिस्ट में मिल जाएगा आपको, ठीक है। Indrajit sir टीजीटी KVS डालिएगा, उसी प्लेलिस्ट में खोजिएगा, ठीक है, तो time and Work का कंसेप्ट मिल जाएगा आपको। और इसके पहले दो वीडियो बन चुके हैं और हर क्वेश्चन के साथ हम कंसेप्ट बताते चल रहे हैं आपको, ठीक है। आप बिल्कुल ध्यान से देखिए, पढ़िए। चलिए शुरू करते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 21 से, ठीक है। हाँ तो दोस्तों चलिए शुरू करिए। कॉपी पेन आप लोग भी ले लिए, ठीक है, हमारे साथ साथ आप लोग भी बनाते चलिए। चलिए क्वेश्चन नंबर 21 है कि ए अकेला एक कार्य को 10 दिन में समाप्त कर सकता है, जबकि बी अकेला इसे 15 दिन में समाप्त कर सकता है। यदि वे एक दिन छोड़कर एक दिन बारी बारी से काम करे तो तथा ए आरंभ करे तो कार्य समाप्त होने में कितने दिन लगेंगे, ठीक है। बहुत ही आसान क्वेश्चन, ठीक है, अल्टरनेटिव वर्क वाला क्वेश्चन है आपका। अल्टरनेट करके लोग काम कर रहे हैं यहाँ पे, ए और बी अल्टरनेट, यानी एक दिन ए काम कर रहे हैं तो एक दिन दूसरे दिन बी कर रहा है, फिर तीसरे दिन ए आ रहा है, चौथे दिन बी आ रहा है, इस तरह काम हो रहा है, ठीक है। तो time and Work का कंसेप्ट यही है कि एक दस दिन में काम कर रहा है, बी कौन कर रहा है, बी कितने दिन में, पंद्रह दिन में। अब देखिए दोनों का एलसीएम निकालेंगे तो एलसीएम यानी यहाँ पे होगा तीस, ये क्या होता है, टोटल वर्क होता है आपका, कार्य होता है। अब एफिशिएंसी निकालेंगे, ठीक है, तो थ्री टाइम्स जाएगा ना, दस से अगर हम टेन से डिवाइड करें थर्टी को तो थ्री टाइम्स जाएगा, और फिर पंद्रह से तीस को तो दो बार में जाएगा ना, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, एफिशिएंसी हो गया, एफिशिएंसी ए और बी का एफिशिएंसी निकाल लिए, क्षमता निकाल लिए हम, ठीक है। अब देखिए बारी बारी से काम कर रहे हैं, यानी ए एक दिन में तीन यूनिट करेगा, बी एक दिन में दो यूनिट करेगा, और एक दिन में या एक कितना यूनिट कर रहा है, तीन तीन यूनिट, ठीक है। फिर दूसरे दिन बी आएगा, एक यूनिट करेगा, एक दिन में दो यूनिट करेगा, ठीक है। तो ये देखिए काम जो हुआ आपका पहला दिन, ठीक है, फिर ए कर रहे पहला दिन, बी कर रहे दूसरा दिन, तो ए एक दिन में कितना यूनिट, तीन गुने एक यानी तीन यूनिट, और बी जो है ना एक दिन में दो यूनिट, तो तीन दो पांच यूनिट होगा ये, ठीक है, फाइव यूनिट वर्क होगा कितने दिन में, दो दिनों में, ठीक है। टू डेज का वर्क कितना होगा, टू डेज वर्क, दो दिन में आपका पांच यूनिट वर्क होगा।
हमें टोटल वर्क कितना कराना है, 30 यूनिट ना, ठीक है। तो 5 में यानी 5 में कितना से मल्टीप्लाई करेंगे आप कि 30 हो जाएगा, तो 6 से मल्टीप्लाई कर दें आप, ठीक है। तो 5 छह के 30 यानी 6 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, 30 यूनिट। टोटल वर्क हो गया 30 यूनिट। इधर भी आप 6 से मल्टीप्लाई किए लेफ्ट साइड में, राइट साइड में, तो फिर लेफ्ट साइड भी आप 6 से मल्टीप्लाई कीजिए तो कितना आएगा, 12, यानी 12 डेज, यानी 12 यूनिट, यानी आपका 30 यूनिट वर्क करने में टोटल लगेंगे 12 डेज, यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अल्टरनेटिव वर्क में ऐसे ही बनता है कि इसका सबसे पहले तो आप टोटल वर्क निकाल लीजिए, एलसीएम, एलसीएम निकालेंगे टोटल वर्क निकल जाएगा। फिर एफिशिएंसी यानी क्षमता निकालिए ए और बी का, जो जितने लोग इन्वॉल्व हो उनकी क्षमता निकालिए। उसके बाद एक दिन ये ए कर रहा है, एक दिन बी कर रहा है, तो एक दिन में 3 यूनिट ए करेगा और बी एक दिन में 2 यूनिट करेगा, दोनों को जोड़िए तो 3 एकम 3, 2 एकम 2, यानी 3 2 5 यूनिट होगा 2 दिन में काम। तो फिर 2 दिन में 5 यूनिट, ठीक है, तो 30 यूनिट करना है तो 5 में आप कितना से मल्टीप्लाई करें कि 30 हो जाए, 5 में कितना से मल्टीप्लाई करें कि 30 हो जाए, तो 6 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 2 में भी 6 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका 12 हो जाएगा इधर, तो 12 दिन में कितना unit work, 30 unit work total खत्म हो गया, काम समाप्त हो गया, तो 12 दिन इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। एसएससी जीडी, ठीक है, ग्रुप डी रेलवे का ग्रुप डी जो है, ठीक है, इसी से सब टोटल एग्जाम कवर हो जाएगा आपका, आप लोग पढ़ते चलिए बस, बैंक पीओ तक, बैंक पीओ, ठीक है, यूपीएससी तक आपका मैथ नहीं छूटेगा। क्वेश्चन नंबर 22 देखते हैं हम लोग। ए अकेला एक कार्य को 16 दिन में समाप्त कर सकता है, जबकि बी अकेला इस कार्य को 12 दिन में समाप्त कर सकता है। यदि ए कार्य करना आरंभ करे तथा वे एक दिन छोड़कर एक दिन बारी बारी से काम करे तो सारा कार्य कितने दिन में समाप्त होगा, ठीक है। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ही आसान, ठीक है। ए 16 दिन में कर रहे हैं और बी कितने दिन में कर रहे हैं, 12 दिन में कर रहे हैं, दोनों का क्या करेंगे हम, एलसीएम निकालेंगे। एलसीएम 12 और 16 का कितना होता है, 48। अब देखिए 4 बार में जाएगा 48 16 से और 12 से नहीं, 3 टाइम्स में जाएगा ना, 3 टाइम्स, 16 3 जा 48 और 12 4 जा कितना होता है 48। तो कितना इसका एफिशिएंसी हो जाएगा 3 ए का और बी का एफिशिएंसी 4 हो जाएगा। अब बोल रहा है कि वे एक दिन छोड़कर कौन शुरू कर रहे हैं काम, यहां पे देखिए यदि एक कार्य आरंभ करे, कार्य आरंभ तो एक कर रहे हैं, तथा वे एक दिन छोड़कर एक दिन बारी बारी से काम करें, अल्टरनेटिंग वर्क, जैसे हम लोग 21 बनाए थे वैसे ही एकदम सेम क्वेश्चन है। तो एक दिन ए करे, फिर दूसरे दिन कौन आएगा, बी, फिर तीसरे दिन ए, चौथे दिन बी, ऐसे आपका वर्क ऐसे होगा। देखिए ए काम शुरू कर रहे हैं, ए पहला दिन, फिर दूसरा दिन कौन आएगा, तो बी आएगा, ठीक है, फिर तीसरे दिन कौन आएगा, तो फिर ए आएगा। अल्टरनेटिंग वर्क इसी तरह होता है। फिर कौन आएगा, बी, ऐसे ही आपका काम समाप्त हो जाएगा। तो देखिए, तो ए एक काम को शुरू करें और एक दिन छोड़कर वे बारी बारी से काम करें, ठीक है, अल्टरनेट करके वर्क करें, तो काम कितने दिन में समाप्त हो जाएगा, यही ना, ठीक है। तो ये दो दिन में कितना काम हो जाएगा देखते हैं हम, टू डेज में कितना वर्क हो जाता है। तो थ्री वन या वन, थ्री वन या थ्री, फोर वन या फोर, फोर हो जाएगा, तो ठीक है। तो फिर दोनों को ऐड कीजिए तो कितना हो जाएगा, थ्री प्लस फोर सेवन, यानी दो दिन में कितना वर्क, सेवन, सेवन यूनिट वर्क हो गया, ठीक है। अब ये 48 के लगभग में चले जाएंगे हम, इससे ज्यादा नहीं जाना है। सेवन का आप कितना बार टेबल पढ़ेंगे कि 48 से, ठीक है, कम हो, उससे लेस देन हो, ठीक है, उससे आपको एबव नहीं जाना है, उससे आपको ऊपर नहीं जाना है 48 से, ठीक है। तो देखिए अगर आप सेवन का टेबल कितना बार, सिक्स टाइम्स पढ़ते हैं तो कितना आएगा, 42, सात छक्के होता है बयालीस, ठीक है। अब फिर इधर भी यानी छः से गुना इधर किए तो आप इधर भी छः से गुना करें तो इधर कितना हो जाएगा आपका, छः दूना बारह, यानी बारह दिन में कितना काम हो जाएगा, बयालीस यूनिट वर्क हो जाएगा। अब बचा कितना यूनिट वर्क, अब देखिए बारह दिन तो काम हो चुका है। अब देखते हैं अब किससे काम करवाएंगे, अब आएगा फिर ए, ठीक है, ए आएगा काम करने के लिए, ए का एक दिन, ए का one day work, A one day में कितना कर देगा, एक दिन में तीन यूनिट कर देगा, ठीक है। तो टोटल बयालीस हो गया है ना, बयालीस में से तीन कम हो जाएगा, अब एक दिन में तीन यूनिट कर देगा, यानी आपका बयालीस में से तीन यूनिट काम कम हो जाएगा, तो बचेगा कितना आपका, बयालीस से तीन पैंतालीस यूनिट वर्क हो गया, बयालीस से तीन पैंतालीस यूनिट वर्क हो गया, एक दिन ये हो गया आपका। अब देखिए पैंतालीस यूनिट हो, हो चुका है, अब कौन आएगा, ठीक है, तीन यूनिट काम बचा है, अब आएगा बी काम करने के लिए, लेकिन बी तो एक दिन में चार यूनिट कर रहे हैं, ठीक है, बी तो एक दिन में चार यूनिट कर रहे हैं ना। तो सबसे पहले इस समय को जोड़िए, वन डे प्लस ट्वेल्व डे, ठीक, कितना हो गया तेरह दिन, यानी टाइम, टोटल टाइम निकाल रहे हैं हम, तो समय बराबर हो जाएगा आपका, यानी थर्टीन डे हो चुका है, ठीक है, बारह प्लस वन, बारह प्लस एक तेरह हो चुका है, तेरह दिन। उसके बाद बचा क्या, तो काम तो कम ही पड़ रहा है ना, बी काम करेगा एक दिन में चार यूनिट, इधर 45 यूनिट तो हो चुका है, ठीक है, 48 यूनिट टोटल वर्क था हमारा, तो थ्री यूनिट बचा वर्क, ठीक है, और बी एक दिन में चार यूनिट कर रहा है तो काम कम पड़ रहा है। तो फिर आप समय निकालने के लिए क्या करते हैं, समय बराबर क्या होता है, समय बराबर कार्य बटा क्षमता, ठीक है, यानी time equal to work by efficiency, ठीक है। तो वर्क बचा कितना है अब, 45 यूनिट हो चुका है, तो 48 में से 45 घटाएंगे 3 हो जाएगा ना। आ, फिर बी का क्षमता कितना है, तो बी का क्षमता 4 है, ठीक है, बी का क्षमता कितना है, 4 है। तो ये आपका इतना दिन है, तेरह से तीन बटे चार दिन आंसर, ठीक है, ये हो गया आपका आंसर हो गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नहीं समझ में आया आपको, ठीक है, कहीं दिक्कत हो तो फिर आप कमेंट कीजिए, और मेरा व्हाट्सएप नंबर है six two zero five one double seven nine two three, ठीक है, उस पर आप क्वेश्चन भेज सकते हैं, पूछ सकते हैं आप। क्वेश्चन नंबर 23 वो है कि एबीसी एक कार्य को क्रमशः 11 दिन, 20 दिन और 55 दिन में समाप्त कर सकते हैं यदि ए के साथ एक दिन बी तथा अगले दिन सी बारी बारी से काम करें तो कार्य समाप्त होने में कितना समय लगेगा, यही है ना, ठीक है, देखते हैं। बोल रहा है कि ए बी सी यानी ए काम कर रहे हैं 11 दिन में, बी उसी काम को कर रहा है 20 दिन में अकेले, और सी उसी काम को अकेले 55 दिन में कर रहा है, ठीक है। अब तीनों का एलसीएम निकालेंगे, तो एलसीएम निकालना सबसे आसान मेथड आपको सिखा रहे हैं। सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, 55, ठीक है, इसमें 11 है कि नहीं, 11 है ना, 11 तो इसमें है ना, 11 25 55 11 है। अब देखिए 20 चाहिए इसमें, ठीक है, 20 चाहिए, तो 20 यानी इसमें तो 5 है, ठीक है, 20 को लिख सकते हैं ना 5 इंटू फोर, ट्वेंटी को आप लिख सकते हैं 5 इंटू फोर, ठीक है। तो इसमें देखिए 55 में तो आपका 55 में 5 है ना, एक 4 की कमी हो रही है तो 4 इसमें लिख दीजिए आप, इसका एलसीएम हो गया आप पाँच चौके बीस, पाँच चौका बीस दो बाईस, यानी 220 जो हुआ आपका एलसीएम हुआ। अब इससे भाग दीजिए तो कितना आएगा, 20 बार में जाएगा 11 से 220, फिर ए कितना बार में जाएगा, 11 बार में जाएगा 20 से 220, 55 से, तो आप 55 में कितना से 4 से मल्टीप्लाई किए ना, यहाँ पे देख सकते हैं आप, ठीक है, 4 से मल्टीप्लाई किए हैं, डेट मीन्स यहाँ पे 4 होगा, ठीक है। 55 में 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 220 हो जाएगा। अब एफिशिएंसी आगे, अब यहाँ पे आ, आगे बढ़िए, बोल रहा है कि यदि ए के साथ एक दिन बी, ए के साथ एक दिन बी काम करे, अगले दिन, यानी अब देखिए ए के साथ हम पहले दिन किसको काम करवा रहे हैं, ए के साथ बी को काम करवा दे रहे हैं, ठीक है। ए प्लस बी काम करेंगे पहले दिन, एक दिन, ठीक है। तो एक दिन में ए और बी मिले तो कितना काम कर पाएंगे ये दोनों मिलके, ग्यारह और प्लस बीस कितना आएगा, थर्टी वन, ठीक है, इकतीस। और फिर बोल रहा है कि अगले दिन सी, ठीक है, यानी ए के साथ ही अगले दिन आएगा सी, और तो अगले दिन यहाँ पे तो ए प्लस बी आए थे ना, उसके बाद अगले दिन ए के साथ ही, अगले दिन सी, ठीक है, ए के साथ ही आएगा सी, अब आएगा तो ए के साथ सी आएगा, तो देखिए कितना वर्क, बीस प्लस चार चौबीस, चौबीस यूनिट वर्क हो जाएगा, ठीक है। कितने दिन में, तो ए दो दिन में वर्क होगा, ठीक है, कितना, इकतीस प्लस चौबीस, यानी दो दिन का वर्क कितना हो जाएगा आपका, two days work, two days work कितना हो जाएगा, तो टू डेज वर्क इकतीस यानी थर्टी वन प्लस इसको जोड़िए तो कितना होगा आपका, one plus four five, three plus two five, यानी फिफ्टी फाइव यूनिट हो जाएगा। अब इसमें 55 में कितना से हम गुना करें कि 220 हो जाए, तो चार से गुना कर दे, मल्टीप्लाई कर देना फोर से, तो इधर भी आपको फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो इधर कितना हो जाएगा eight days, eight days work equal to कितना 220, ठीक है, यानी 220 काम हो गया। अब देखते हैं कि ये कितना हमारा समय आया, तो चार दूनी यानी आठ दिन जो आया ना, एट डेज जो आया है, यही आंसर हो गया। एट डेज में 220 यूनिट जो वर्क है, ठीक है, कंप्लीट हो जाएगा। चलिए इसके बाद देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 24, ए बी तथा सी एक कार्य को क्रमशः 20, 30 और 60 दिन में समाप्त कर सकते हैं। यदि ए लगातार कार्य करे तथा हर तीसरे दिन बी तथा सी भी ए के साथ मिलकर कार्य करे तो कार्य कितने दिन में समाप्त होगा, ठीक है। तो देखिए ए काम कर रहा है 20 दिन में, बी काम कर रहा है 30 दिन में, और सी जो है ना किसी काम को 60 दिन में समाप्त कर रहा है। अब तीनों का एलसीएम लेंगे, तो एलसीएम जो लेंगे तो एलसीएम कितना होगा, सबसे बड़ा नंबर कितना, 60, 60 है, और 20 से डिवाइड हो जाएगा, 30 से भी 60 डिवाइड हो जाएगा, डेट मीन्स इसका एलसीएम जो होगा 60 होगा, ठीक है। अब बोल रहे हैं कि ए लगातार काम करे तथा हर तीसरे दिन, ठीक है, बी बी तथा सी भी ए के साथ मिलकर कार्य करे, ठीक है। देखिए <coughs> निकालिए, बीस तिहाई साठ, तीस दूना साठ, साठ एकम साठ। अब बोले कि ए लगातार काम करे और हर तीसरे दिन बी तथा सी उसका साथ दे, ए के साथ मिलकर काम करे, तो काम तो तीन दिन होगा ना, ठीक है, तीन दिन में यानी तीसरे दिन बी और सी आ रहे हैं, तो ए तीनों दिन काम करता रहा, पहला दिन, दूसरे दिन, तीसरे दिन, ठीक है, यानी ऐसे आपका ग्राफ बनेगा इसका, ठीक है, कि यानी ए पहला दिन, ठीक है, फिर दूसरा दिन ए और तीसरा दिन ए बी सी, तीनों आ जा रहे हैं, ठीक है, तीसरे दिन। तो तीन दिन में तीनों शामिल होंगे, तीनों को शामिल करना पड़ेगा ना आपको। और तीन दिन में, अब देखिए इस तीन दिन में ए कितना दिन काम किया, तो यहाँ पे एक दिन, दो दिन, तीन दिन काम किया, ठीक है। बी कितना दिन काम किया, तो यहाँ एक ही दिन में ना है, तीसरे दिन में है, यानी एक दिन काम किया है। सी कितना दिन काम किया, तो एक ही दिन काम किया। टोटल यहाँ पे आपका तीन दिन का वर्क कितना होगा, ठीक है, three days work, three days work कितना हो जाएगा, तो तीन त्री का नौ, दो एकम दो, और फिर ये आपका ये नौ हो गया, नाइन हो गया, ये टू हो गया, ये वन हो गया, जोड़िए इसको तो बारह आएगा ना, ट्वेल्व आ जाएगा। अब तीन दिन में कितना वर्क हो जाएगा, ट्वेल्व वर्क। हमें काम कितना कराना है, सिक्सटी यूनिट करवाना है ना, ठीक है। तो कितना से इसमें मल्टीप्लाई करें, ट्वेल्व में कितना से मल्टीप्लाई करें, फोर से मल्टीप्लाई करें तो कितना हो जाएगा, सिक्सटी। वही नंबर से आप लेफ्ट हैंड साइड में भी मल्टीप्लाई कीजिए तो इधर ट्वेल्व डेज में कितना हो जाएगा आपका, ट्वेल्व डेज में आपका सिक्सटी यूनिट वर्क कंप्लीट हो जाएगा। आंसर क्या आएगा आपका, ट्वेल्व डेज आंसर। चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव देखते हैं हम लोग। बोल रहा है कि ए अकेला एक कार्य को बारह दिन में, बी अकेला इसे अठारह दिन में समाप्त कर सकता है। दोनों ने मिलकर कार्य करना आरंभ किया, परंतु कार्य समाप्त होने से तीन दिन पहले ए ने कार्य छोड़ दिया। पूरा कार्य कितने दिन में समाप्त हुआ, यही बनाना है आपको। बहुत सिंपल क्वेश्चन है कि ए किसी कार्य को बारह दिन में और बी उसी कार्य को अठारह दिन में कर रहे हैं, तो दोनों का एलसीएम पहले निकालिए आप, तो दोनों का एलसीएम कितना होगा, थर्टी सिक्स होगा। सबसे बड़ा नंबर है अठारह, अठारह से बारह में भाग नहीं लग रहा है तो फिर दो से मल्टीप्लाई कीजिए आप अठारह में, तो कितना हो जाएगा, छत्तीस, थर्टी सिक्स हो जाएगा। तो ट्वेल्व से आप थर्टी सिक्स में भाग दे सकते हैं। अब ये कितना आया, थ्री टाइम्स में थर्टी चला जाएगा, बारह से थ्री टाइम्स में थर्टी सिक्स होगा, फिर आपका एटीन से टू टाइम्स में थर्टी सिक्स होगा। तो इफिशियंसी आ गया दोनों का। अब देखिए बोल रहे हैं कि दोनों मिलकर तो कार्य आरंभ करते हैं, लेकिन कार्य समाप्त होने से तीन दिन पहले एक कार्य छोड़ देता है। तीन दिन पहले, समाप्ति से पहले छोड़ रहा है, यानी कार्य समाप्त होने से पहले छोड़ रहा है। डेट मीन्स इस कार्य को जोड़ना पड़ेगा। समाप्त होने से पहले छोड़े तो उसको क्या करेंगे, जोड़ जोड़ेंगे। कितना यूनिट छोड़ रहा है, एक दिन में तीन यूनिट, तो तीन दिन में कितना यूनिट छोड़ेगा ये, तीन तरीके नौ यूनिट। नौ यूनिट जो वर्क है यह क्या करेगा, छोड़ देगा। नाइन यूनिट वर्क छोड़ेगा, तो इसको क्या करेंगे हम यहाँ पे जोड़ देंगे, तो ये कितना हो जाएगा टोटल। काम समाप्ति से होने से पहले अगर कोई कार्य छोड़े तो उसको हम जितना यूनिट छोड़ा है उसको टोटल वर्क में जोड़ना पड़ता है, ठीक है। और फिर दोनों से आप काम करवा लेंगे, समझ रहे ना, ये दोनों से काम करवाना पड़ेगा फिर, क्या कि इसका जो टोटल यूनिट जो छोड़ रहा था फिर हम, ठीक है, इसको ऐड कर दिए, डेट मीन्स अब दोनों मिलके काम करेंगे।
तो टोटल 45 यूनिट वर्क हो गया। अब मिल के अब दोनों करेंगे तो ए का है थ्री एफिशिएंसी, बी का एफिशिएंसी है टू, दोनों को ऐड कीजिए तो कितना होगा फाइव, और इसको भाग दीजिए तो कितना हो जाएगा नाइन डेज आंसर होगा, ठीक है। यानी अब बोल रहा है कि पूरा कार्य यानी टोटल वर्क कितना दिन में समाप्त हुआ, तो टोटल वर्क जो है आपका नाइन डेज में समाप्त हो गया, आंसर हो जाएगा नाइन डेज। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स। ए किसी कार्य को दस दिन में, बी पंद्रह दिन में, सी बीस दिन में पूरा कर सकता है। ए तथा सी ने मिलकर दो दिन कार्य किया, तत्पश्चात ए के स्थान पे बी को कार्य पर लगा दिया गया। कुल मिलाकर काम कितने दिन में पूरा होगा, पूरा हुआ, यही पूछा जा रहा है ना, ठीक है। तो ए किसी कार्य को कितना दिन में कर रहे हैं, दस दिन में। फिर बी कितना दिन में कर रहा है, पंद्रह दिन में। सी कितना दिन में कर रहा है, बीस दिन में। तीनों का एलसीएम कितना होगा, तो तीनों का एलसीएम निकालेंगे आप तो सिक्सटी आएगा। सबसे बड़ा नंबर क्या है, बीस, ट्वेंटी है, ठीक है। तो फिफ्टीन से तो नहीं कटेगा ना ट्वेंटी, तो फिर ट्वेंटी को टू टाइम्स मल्टीप्लाई कीजिए, ठीक है। तो बीस दूना चालीस हो गया, चालीस तो दस से कटेगा, पंद्रह से नहीं कटेगा, फिर आपका चालीस बीस का एलसीएम नहीं होगा। बीस तिहाई साठ होता है, ठीक है, ट्वेंटी थ्री जा सिक्सटी, तो फिर बीस तिहाई साठ जो हुआ, आप दस से भी कटेगा पंद्रह से भी कटेगा, डेट मीन्स इसका एलसीएम हुआ जो टोटल वर्क हुआ सिक्सटी। अब इफिशियंसी निकालिए आप, वर्क में टाइम से भाग दीजिए, यानी साठ में दस से भाग दीजिए तो कितना आएगा, छह आएगा। फिर साठ में पंद्रह से भाग दीजिए तो चार आएगा, साठ में बीस से भाग दीजिए तो तीन आएगा। ये क्या निकल गया हमारा, इफिशियंसी निकल गया, ठीक है। अब देखते हैं हम एफिशिएंसी निकल गया। अब बोल रहा है कि ए तथा सी ने मिलकर दो दिन कार्य किया, ठीक है, तो ए और सी को दो दिन कार्य करवाइए आप, ठीक है। ए भी दो दिन काम करेगा और सी भी दो दिन काम करवा लिए हम। उसके बाद बोल रहा है कि ए के स्थान पे, ठीक है, कौन आ गया, बी आ गया, तो ए के स्थान पे बी आ गया, तो कुल मिलाकर कार्य कितने दिन में, अब यहाँ पे जो कार्य हुआ है ना उसको कितना यूनिट हो चुका है, यहाँ पे बारह यूनिट, यहाँ पे छह यूनिट, बारह छह अठारह यूनिट काम हो चुका है पहले ही। तो देखिए पहले जो काम हो जाए ना उसको घटा लेते हैं, तो साठ में से अठारह जाएगा आपका कितना आएगा, forty two, forty two unit work अब बचा, ठीक है। अब ए के स्थान पे बोला कि ए के स्थान पे बी चला जाए, यानी अब काम किससे करवाना है, बी और सी से, बी और सी से काम करवाना है आपको, ठीक है। तो बी एक दिन में चार यूनिट और सी जो है ना एक दिन में तीन यूनिट, तो चार तीन सात यूनिट टोटल हो रहा है, ठीक है। सात से इसमें भाग दे दीजिए, सात छक्के बयालीस, ठीक है, यानी सिक्स डेज जो होगा इसका आंसर होगा। कुल मिलाकर कुल कितने समय लगे ये पूछा जा रहा है ना, ठीक है। तो कुल टाइम पूछ रहे हैं यहाँ पे, टोटल टाइम पूछ रहे हैं ना आपसे, तो टोटल टाइम जो होगा आपका, ठीक है, दो दिन तो पहले भी हो चुका है ना, तो दो दिन आप प्लस बाद में जो हुआ छह दिन, यानी टोटल एट डेज इसका आंसर होगा। आंसर ये होगा टोटल एट डेज।
यानी वो भी पूछ रहे टोटल टाइम कितना, तो दो दिन तो पहले भी ए और सी किए थे और उसके बाद बी और सी किए कितना दिन, छह दिन, तो टोटल मिला के आपका आठ दिन आंसर हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन देखते हैं। बोल रहा है ए किसी कार्य को बारह दिन में समाप्त कर सकता है, ठीक है, ए किसी कार्य को बारह दिन में, बी इसे इसी कार्य को दस दिन में, और उसके बाद बोल रहा है कि ए बी तथा सी तीनों मिलकर इसे पांच दिन में पूरा कर सकते हैं, यानी A plus B plus C तीनों मिल जाए तो इस काम को पांच दिन में ही पूरा कर सकते हैं, तो सी अकेला इस काम को कितने दिन में पूरा करेगा। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। बारह दस और पांच का एलसीएम निकालिए तो बारह पचे साठ इसका एलसीएम हो गया, ठीक है, तो बारह पचे साठ, दस छक्के साठ, आई हो जाएगा आपका बारह पचे साठ। अब देखिए यहाँ पे देख रहे हैं कि ए का एफिशिएंसी कितना हो रहा है, तो ए का एफिशिएंसी हो रहा है फाइव, बी का एफिशिएंसी, बी की क्षमता कितनी हो रही है सिक्स, तो यहाँ पे देखेंगे कि तीनों मिला करके क्षमता है हमारा कितना बारह, बारह में से आप छह और पांच जोड़ करके यानी ए प्लस बी की क्षमता आप घटा दें तो क्या मिलेगा सी की क्षमता, तो बारह में से ई छह पांच एक ग्यारह गया, कितना आ गया वन, यानी सी की क्षमता कितनी आएगी वन। टोटल वर्क, अब सी का समय पूछ रहे हैं यानी सी का टाइम पूछ रहे हैं, तो सी का टाइम बराबर टोटल यूनिट कार्य बट्टा समय, समय बराबर क्या क्या होता है कार्य बट्टा, ये देखिए टाइम इक्वल टू होता है आपका कार्य बट्टे क्षमता यानी इफिशियंसी, ठीक है। टोटल कार्य कितना है सिक्सटी यूनिट है, इनकी क्षमता कितनी है, सी की क्षमता एक है, यानी टोटल आपका लगेगा जो साठ दिन लग जाएगा, ठीक है, कार्य को पूरा करने में, यानी सी इस कार्य को साठ दिन में पूरा कर देगा आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर देखते हैं हम लोग ट्वेंटी एट। बोला है कि ए तथा बी मिलकर किसी कार्य को आठ दिन में, बी तथा सी मिलकर इसे बारह दिन में पूरा कर सकते हैं, तीनों एक साथ मिलकर इसे छह दिन में पूरा कर सकते हैं, तो ए तथा सी मिलकर इसे कितने दिन में पूरा करेंगे। बिल्कुल आसान क्वेश्चन है कि ए और बी किसी कार्य को आठ दिन में, बी प्लस सी किसी कार्य को बारह दिन में, और तीनों मिलकर के यानी A plus B plus C तीनों मिल जा रहे हैं तो इस काम को छह दिन में पूरा कर रहे हैं। तीनों का एलसीएम निकालिए। जिनको भी थोड़ा सा भी डाउट हो रहे हैं, ठीक है, तो पहला वीडियो देखिए आप, पहला वीडियो, दूसरा वीडियो, तीसरा वीडियो देखिए और फिर इस वीडियो को देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। आठ बारह और छह का एलसीएम कितना होगा, ठीक है, तो एलसीएम जो होगा आपका चौबीस हो जाएगा, ठीक है, यानी सबसे बड़ा नंबर है बारह, बारह से आठ से तो बारह कट नहीं रहा है, छह से कट जा रहा है, ठीक है, तो फिर बारह को आप टू टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, यानी जो है बारह का टेबल दो बार पढ़ेंगे आप, तो कितना बार, बारह दूना चौबीस, यानी आठ से भी कटेगा, छह से भी कट जाएगा, इसका एलसीएम कितना होगा ट्वेंटी फोर, आठ तरीके चौबीस, बारह दूना चौबीस, छह चौका चौबीस, ठीक है, ये निकल गया एफिशिएंसी। अब यहाँ पे बोल रहे ना कि तीनों, अब यहाँ पे देखते हैं कि ए का एफिशिएंसी कितना आया थ्री, बी का एफिशिएंसी नहीं, एक मिनट, यहाँ पे देखिए हमारा ए प्लस बी का एफिशिएंसी है थ्री, ठीक है। अब देखिए A plus B plus C का एफिशिएंसी कितना है फोर, तो फोर में से अगर हम थ्री को माइनस कर लेते हैं, माइनस कर लेते हैं तो क्या मिलेगा हमें, यहां से मिल जाएगा किसका एफिशिएंसी मिलेगा, यानी एबीसी में से ए बी घटा रहे हैं तो सी का एफिशिएंसी मिलेगा। सी का एफिशिएंसी चार में से तीन गया, चार में से तीन गया, एक हो जाएगा। अब देखिए इसमें से इसको घटा रहे हैं हम, ठीक है, यानी एबीसी में से बी प्लस सी घटा रहे हैं तो चार में से दो गया दो, आएगा क्या, बी सी निकल जाएगा इसमें से तो ए ही आएगा ना, तो ए का एफिशिएंसी कितना हो जाएगा, ए का एफिशिएंसी दो हो जाएगा। अब देखिए तीनों मिला के एफिशिएंसी कितना है, तीनों का मिला करके एफिशिएंसी है आपका चार, ठीक है। यहाँ पे ए का एफिशिएंसी दो और सी का एफिशिएंसी वन, दोनों को जोड़िए दो एक तीन, तो ये कितना हो जाएगा, बी अकेला वन हो जाएगा। अब तीनों को जोड़िएगा दो एक प्लस तीन ए प्लस एक चार, चार एफिशिएंसी हो रहा है कि तीनों मिला के। अब बोल रहा है कि ए तथा सी तीनों एक साथ मिलकर छह दिन में पूरा कर सकते हैं, ए तथा सी मिलकर इसे कितने दिन में करेंगे, तो ए का एफिशिएंसी कितना है दो और सी का एफिशिएंसी कितना है वन। अब इससे भाग दे दीजिए, यानी ए प्लस सी इस काम को करेंगे, ठीक है, ए प्लस सी का का समय पूछ रहा है तो टोटल वर्क कितना है 24 और ए प्लस सी के एफिशिएंसी से आप भाग दे दीजिए। समय बराबर होता है कार्य बट्टा क्षमता। अब पूछ रहे किससे, ए और सी से, तो ए का एफिशिएंसी है दो और सी का एफिशिएंसी है वन, दोनों को जोड़िए दो एक तीन से इसमें भाग दीजिए तो तीन अट्ठे चौबीस, यानी एट डेज जो आएगा आपका आंसर हो जाएगा कि ए तथा सी मिलकर के इसे आठ दिन में पूरा कर देंगे, आंसर होगा आठ दिन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि ए तथा बी मिलकर किसी कार्य को पांच दिन में समाप्त कर सकते हैं, बी तथा सी मिलकर इसे सात दिन में पूरा कर सकते हैं, तथा ए और सी मिलकर इसे चार दिन में समाप्त कर सकते हैं। इनमें से कौन अकेला सबसे कम समय में इस कार्य को पूरा कर पाएगा, ठीक है, यही क्वेश्चन है ना। अब देखिए बेसिक से बनाएंगे आपको समय ज्यादा लगेगा, ठीक है, हम आपको बता रहे हैं आप, ठीक है, शॉर्टकट बता रहे हैं, लेकिन ये मेथड सही नहीं है, ठीक है, लेकिन आंसर आप ला सकते हैं। तो देखिए आंसर ला सकते हैं एग्जाम में, आप वन डे एग्जाम में जाते हैं तो आपको आंसर ही लाना होता है ना, तो आपको ऐसे बता देते हैं हम। अब देखिए ए प्लस बी, ठीक है, ए प्लस बी यानी ए, ए, ए बी आया यहाँ पे, यहाँ पे आया बी सी, उसके बाद यहाँ पे आया है आपका ए प्लस सी आया है, ठीक है, यानी ए कितना बार आ रहा है, तो एक बार ए यहाँ पे, यहाँ पे एक बार ए, यानी दो बार ए आ रहा है। बी कितना बार आ रहा है, दो बार आ रहा है। सी कितना बार आ रहा है, दो दो बार आ रहा है, यानी तीनों को अगर हम जोड़ें, ठीक है, तो आएगा क्या हमारा two into A plus B plus C, यानी दो बार ए भी आएगा, दो बार बी आएगा, दो बार सी आएगा, और टोटल डे भी जोड़िए आप तो पांच दिन, फिर इधर सात दिन, सात पांच बारह, अब बारह चार सोलह, यानी दो से काटिए इसको तो कितना आएगा आठ आ जाएगा, ठीक है। एबीसी किसी कार्य को आठ दिन में, यानी कोई मेथड नहीं है, ठीक है, आप आंसर ला सकते हैं ओनली इससे।
अब देखते हैं कि ए बी सी में से हम ए प्लस बी घटा देते हैं, ए प्लस बी, ठीक है, तो मिलेगा क्या, सी मिलेगा। यानी आप ए बी सी में से ए प्लस बी घटा रहे हैं, ए प्लस बी का कितना है समय, पांच दिन, यानी आठ में से पांच गया तीन। अब देखिए ए बी सी में से हम बी प्लस सी घटा रहे हैं तो क्या मिलेगा, ए मिलेगा, ठीक है। ए बी सी में से यानी आठ में से किसको घटा रहे हैं हम, सात को, तो आठ में सात गया एक। फिर देखते हैं ए बी सी में से हम ए प्लस सी घटा रहे हैं, ए प्लस सी घटाएंगे यानी चार घटाएंगे तो आठ में चार गया चार, यहाँ पे मिलेगा बी। अब देखिए इसमें किस किसकी क्षमता यानी किसको ज्यादा बोले सबसे कम समय कौन लेगा, तो सबसे कम समय इसमें कौन लेगा आपको दिख रहा है, ठीक है, कि ए लेगा, ठीक है, आंसर हो जाएगा आपका ए। आंसर क्या होगा, ए। अब चलिए इसको बेसिक से बनाते हैं हम, ठीक है, ट्रिक से, तो देख लिए, यानी सबसे कम समय कौन लेगा, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा हमारा ए। अब चलिए हम बेसिक से बनाते हैं इसको, देखिए बेसिक से कैसे बनेगा। तो बोल रहे हैं ए प्लस बी किसी काम को, ठीक है, ए प्लस बी किसी काम को पांच दिन में, बी प्लस सी किसी काम को कितना दिन में, सात दिन में, सी प्लस ए उसी काम को कितने दिन में कर रहे हैं, चार दिन में। तीनों का एलसीएम कितना, तो कोई भी कॉमन नहीं है इसमें, ठीक है, तो सात पच्चे यानी आपका पैंतीस, अब पैंतीस चौका पैंतीस दूना सत्तर, सत्तर दूना एक सौ चालीस, एक सौ चालीस एलसीएम होगा। अब देखिए यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका, तो सात चौके अट्ठाईस हो जाएगा, और फिर यहाँ पे कितना हो जाएगा, तो पाँच चौके बीस हो जाएगा, और सी प्लस ए तो चार से इसमें भाग देंगे तो ये कितना हो जाएगा पैंतीस, ठीक है। अब देखिए इफिशियंसी मालूम हो गया हमें। अब देखते हैं कि आदमी कितने, इसमें दो दो आदमी है, ए भी दो बार आ रहा है, बी भी दो बार आ रहा है, सी भी दो दो, दो बार आ रहे हैं, ठीक है। तो जोड़ देंगे इसको, ऐड करेंगे तो टू आएगा, two A two B two B plus two C, ठीक है। तो टू कॉमन ले लीजिए तो two into A plus B plus C equal to इसको जोड़िए, ठीक है, तो जोड़ेंगे तो आठ पाँच तेरह हो गया, और फिर ये हो गया आपका वन कैरी हो गया, दो दो चार और चार तीन सात और सात एक आठ, एटी थ्री हो रहे हैं ना, ठीक है, एटी थ्री। अब देखिए दो से इसमें भाग दीजिए तो कितना आएगा, दो चौके आठ यानी फोर्टी टू पॉइंट फाइव आएगा, फोर्टी टू पॉइंट फाइव यानी एबीसी का एफिशिएंसी फोर्टी टू पॉइंट फाइव। अब देखते हैं कि ए का एफिशिएंसी कितना आएगा, फिर बी का एफिशिएंसी कितना आएगा, फिर सी का एफिशिएंसी कितना आएगा, ठीक है। जिसका एफिशिएंसी कम होगा, जिसका एफिशिएंसी ज्यादा होगा, ठीक है, वही कम समय लेगा। तो 140 टोटल कितना आ रहा है, बयालीस दशमलव पाँच, बयालीस दशमलव पाँच है टोटल का एफिशिएंसी है ना, ठीक है। अब देखिए ए का एफिशिएंसी निकालना है तो हमें बी और सी घटाना पड़ेगा टोटल में से, यानी ए बी सी में से बी और सी, यानी इसको घटाइए आप, बी और सी का एफिशिएंसी 20 घटाइए, तो इसमें से 20 घटाएंगे आप तो कितना आएगा 22.5। अब इसमें से फिर आप किस, कितना घटाना पड़ेगा आपको, बी वाला निकालना है तो आपको ए और सी घटाना पड़ेगा, ए और सी यानी 35 घटाना पड़ेगा, तो कितना होगा 7.5। उसके बाद इसमें से सी में से सी का निकालना एफिशिएंसी, तो देखिए क्या करेंगे हम, ए प्लस बी घटा देंगे, तो ए प्लस बी का एफिशिएंसी कितना है 28, यानी 42 में से आप 28 घटाएंगे, ठीक है, तो कितना हो जाएगा 10, आपका 15 में से इधर 5 है ना, तो घटा लीजिए, यानी जीरो दशमलव पाँच हो गया, एक मिनट, दशमलव पाँच हो जाएगा, इधर माइनस कर रहे हैं ना, हाँ इधर बयालीस में से आप अट्ठाईस घटाइए, ठीक है, तो आएगा कितना आपका, ये बारह में से आठ गया चार, हाँ इधर हो गया आपका तीन, तीन में से दो गया एक, चौदह दशमलव पाँच। अब किसकी क्षमता अधिक है, जिसकी क्षमता अधिक उसको समय कम लगेगा, यानी आपकी क्षमता अधिक है तो आपको समय कम लगेगा। तो इसमें जिसकी क्षमता अधिक है यानी ए की क्षमता अधिक है, यानी इसका आंसर क्या होगा, ए को सबसे कम समय लगेगा, ठीक है, अकेला सबसे कम समय लेगा ए। सबसे ज्यादा कौन समय लेगा, तो सबसे इफिशियंसी किसका कम आ रहा है, बी का, तो सबसे ज्यादा समय लेगा बी। चलिए क्लियर हो गया होगा। अब देखते हैं इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी। थर्टी में बोल रहा है कि ए तथा बी मिलकर किसी कार्य को बारह दिन में तथा बी और सी मिलकर इसे पंद्रह दिन में पूरा कर सकते हैं। यदि सी की तुलना में ए दुगुना अच्छा कार्य करता हो तो उस कार्य को पूरा करने में बी को कितना दिन लगेगा। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है एकदम। एक ही ए प्लस बी किसी कार्य को बारह दिन में, बी प्लस सी उसी कार्य को कितना दिन में, पंद्रह दिन में, और सी, अब देखिए इसके बाद इसका एलसीएम निकालिए आप, एलसीएम डेट में टोटल वर्क निकल जाएगा, तो टोटल वर्क कितना हो जाएगा, साठ हो जाएगा, बारह पच्चीस सात, पंद्रह चौका साठ। अब यहाँ पे बोल रहे हैं ना कि सी की तुलना में ए दोगुना, ठीक है, सी की तुलना में ए दोगुना, तो सी को वन देते हैं तो ये कितना हो जाएगा, ये इफिशियंसी है इनको, इनका, ठीक है, सी की तुलना में ए दोगुना। अब देखिए सी की क्षमता वन है, ठीक है, तो ए कितना होगा, ए दोगुना यानी दो हो जाएगा। अब देखिए बी की क्षमता निकालिए आप, ठीक है, कि ए प्लस बी फाइव है, आ, ए दो हो गया तो बी कितना होगा, तीन होगा, तब ना दोनों मिलके पांच होगा। अब देखिए बी नीचे वाला B plus C, B plus C दोनों मिला करके एफिशिएंसी फोर है और सी का हो रहा है वन, तो बी का कितना होगा, तो थ्री होगा ना, थ्री प्लस वन जोड़ेंगे तो आप हो जाएगा फोर।
ठीक है। अब देखिए, अब क्या पूछा जा रहा है कि बी पूरे कार्य को कितने दिन में कर लेगा, ठीक है। तो आप टोटल वर्क मालूम है आपको, बी का समय पूछा जा रहा है, तो टोटल वर्क मालूम है 60 यूनिट, और बी के एफिशिएंसी से आप भाग दीजिए, तो बी का एफिशिएंसी 3 है, तो भाग देंगे तो कितना आएगा, 20 दिन आंसर हो जाएगा, ठीक है, 20 डेज आंसर। तो मुझे आशा है, ठीक है, कि आप लोगों को समझ में आया, अच्छे ढंग से आया होगा। ऑनलाइन पढ़िए, ठीक है, और घर पे सेफ रहिए। इस कोरोना महामारी में कहीं जाने की जरूरत नहीं है, आप घर से पढ़िए। टोटल चैप्टर इस पे पढ़ा दिया जाएगा आपको इसी यूट्यूब चैनल पे, ठीक है। और आप वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है, और अपने व्हाट्सएप स्टेटस पे लगाइए इसको, ठीक है।
सब लोग अपना अपना व्हाट्सएप
टोटल चैप्टर पढ़ा देंगे, मैथ रीजनिंग लेकर के, उसके बाद जीके जीएस भी पढ़ाया जाएगा, ठीक है। 6 से लेकर के 10th तक सीबीएसई का इंग्लिश और मैथ दोनों आप इसी चैनल पे पढ़ेंगे, ठीक है। आज से ही शुरू होगा सिक्स, क्लास 6 से 10th तक, ठीक है, इंग्लिश और मैथ का बुक, और साथ में आप ग्रामर पढ़ेंगे, ठीक है, और लिटरेचर का सेक्शन है, मतलब टोटल सेक्शन होगा, ठीक है। Okay, thanks for watching, bye bye.
Bye bye.